नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका फिर से स्वागत है। जैसे जैसे गर्मी बढ़ती जा रही है, किसी ने मुझसे पूछा कि क्या हम अपने सक्यूलेंट के लिए FRIDGE के पानी का उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि जलवायु इतनी गर्म है कि शायद इससे सक्यूलेंट को ठंडा होने में मदद मिलेगी। हालाँकि यह एक अच्छा विचार लगता है, लेकिन कृपया ऐसा कभी न करें। गर्मी आपके सक्यूलेंट को खत्म करे या ना करे, लेकिन FRIDGE के ठंडे पानी का उपयोग करने से निश्चित रूप से आपके सक्यूलेंट को 100% खत्म कर देगा। केवल सक्यूलेंट ही नहीं, बल्कि किसी भी पौधे को FRIDGE से ठंडा पानी नहीं देना चाहिए। भले ही आपको बाहर बहुत गर्मी महसूस हो, यह गलती कभी न करें। अब आप पूछ सकते हैं कि ऐसा क्यों न करें। इसका कारण यह है कि पानी के ठंडे तापमान से पौधा थर्मल शॉक में जा सकता है। एक बार जब पौधा थर्मल शॉक में चला जाता है तो उसी पौधे को दोबारा नहीं बचाया जा सकता है, इसलिए बहुत सावधान रहें। मैंने एक व्यक्ति को देखा है जिसने मुझे मैसेज भेजा था। उन्होंने गमले में बर्फ के टुकड़े डाले थे क्योंकि उन्होंने किसी को ऐसा करते देखा था। दुर्भाग्य से उनका पौधा जीवित नहीं बचा। 24 घंटे के भीतर थर्मल शॉक के कारण पौधा मर गया। अब जबकि गर्मियां आ गई हैं, कई बार नल का पानी भी गर्म आता है। सुनिश्चित करें कि आप उस पानी का भी उपयोग न करें। गर्मियों के दौरान सुबह जल्दी पानी दें। सुबह 11 बजे के बाद पौधों को पानी देने से बचें, क्योंकि FRIDGE के ठंडे पानी की तरह गर्म पानी भी जड़ों को नुकसान पहुंचा सकता है, इसलिए सावधान रहने की जरूरत है। तो आज के लिए बस इतना ही। तो दोस्तों, मुझे आशा है कि यह वीडियो मददगार था। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक बटन दबाएं और सब्सक्राइब करना न भूलें। तब तक मैं आपकी अनुमति चाहता हूं। अगले वीडियो में मिलते हैं। अपना ख्याल रखें और आपके समय के लिए धन्यवाद।